बहुत सारे लोगों को गर्मियाँ पसंद होती हैं, बहुत सारे लोगों को सर्दियाँ पसंद होती है, किसी को रेनी सीजन पसंद होता है, सबकी अपनी अपनी चॉइस है। लेकिन हर मौसम हमारे लिए बहुत कुछ लेकर के आता है अगर हम वेदर के अकॉर्डिंग खाना खाना सीख लें। जैसे कि कुछ लोगों को आम बहुत पसंद है तो कुछ को कच्चा आम बहुत पसंद है। हम जब छोटे से थे, हमको याद है हम सहारनपुर से आते हैं, तो Saharanpur is famous for mangoes और हम बचपन में सिर्फ आम के पेड़ों पर चढ़ चढ़ कर आम, कच्चे आम तोड़ते थे और खट्टे खट्टे कच्चे आम खाया करते थे। आपने कुछ बुजुर्गों को कहते सुना होगा कि अरे इसने बचपन में खट्टा बहुत खाया इसलिए इसकी स्किन इतनी अच्छी है। ऐसे आपने ये भी सुना होगा अरे इतना ज़्यादा खट्टा मत खा वरना तेरे हार्मोन्स डिस्टर्ब हो जाएंगे, क्योंकि जब हम बहुत ज़्यादा खट्टा खाते हैं तो हमारे थायराइड के लिए ये अच्छी चीज़ नहीं है, जिसे आप हाइपोथायराइडिज्म कहें या हाइपोथायराइडिज्म। लेकिन मॉडरेट रूप में खट्टा खाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये विटामिन सी से भरपूर होता है और ये आपकी स्किन पर ग्लो लेकर के आता है। गर्मियों का मौसम तो अब तो सावन भी जाने वाला है और जाते जाते आपके आम भी जाने वाले हैं और कच्चा आम भी जाने वाला है। तो हमको कच्चे आम के जाने से पहले थोड़ा सा कच्चे आम का कुछ ऐसी डिश बना करके रख लेनी है। अचार तो ऑफ कोर्स अचार इज अचार, बट बाजार का अचार नहीं जिसमें प्रिजर्वेटिव्स होते हैं। अचार तो खुद एक ऐसी डिश है जो बिना प्रिजर्वेटिव्स के सालों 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 तक आप उसे प्रिजर्व कर सकते हैं। लेकिन आज हम अचार की बात नहीं कर रहे, वो तो एक कॉम्प्लेक्स डिश हो गया, ये तो दो मिनट में बन जाने वाली चीज़ है जो आपके खाने को बहुत स्वादिष्ट बना देगी। और इसको हमें बनाना है कच्चे आम से। कच्चा आम हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स यानी हमारे जितने भी डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो एसिडिटी है, गैस है, इनडाइजेशन है, अपच की समस्या है, इन सब में बहुत लाभकारी होता है। यहाँ तक कि जो लू लग जाने की समस्या है उसमें भी ये बहुत लाभकारी होता है। और अगर आपका स्किन से जुड़ी हुई कोई प्रॉब्लम है तो भी कच्चा आम बहुत बहुत लाभकारी है, या जनरल आप स्किन पे ग्लो चाहते हैं तो भी कच्चा आम बहुत लाभकारी है। तो कैसे बनानी है कच्चे आम की आ, कुछ ऐसे थोड़े ना सस्पेंस खत्म कर देंगे रसोई में जाने से पहले। आपको इसके लिए इंग्रेडिएंट्स बहुत सिंपल चाहिए, सिर्फ धनिया पत्ती चाहिए, कच्चा आम चाहिए, थोड़ा सा अदरक ले लीजिए। पुदीना हम नहीं डाल रहे हैं क्योंकि पुदीना को आप लंबा स्टोर नहीं कर सकते। जब बहुत लंबा समय हो जाता है ना तो पुदीना फिर कड़वाहट देने लगता है। तो क्योंकि गर्मी जा रही है, कच्चा आम जा रहा है, तो हमें तो ये स्टोर करके रखना है। तो स्टोर करने के लिए आइए सीधा चलते हैं रसोई में और समझते हैं इसे कैसे बनाना। हम आ चुके हैं हमारी रसोई में और कुछ भी नहीं, दो मिनट का काम है। हमने ये अम्बी यानी कच्चा आम लिया और उसको अच्छे से स्लाइस में कट कर लिया है। ये हुआ हमारा इंग्रेडिएंट वन। और ये है हमारी धनिया पत्ती जिसे बहुत अच्छे से वॉश किया है। अब हम मिक्सर ग्राइंडर लेंगे, इसमें कच्ची अम्बी यानी कच्चे आम को डाल दीजिए और अपनी धनिया पत्ती को भी डाल दीजिए। इसमें एक छोटा सा अदरक का पीस डालेंगे, एक नींबू का रस डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे, चाहे तो थोड़ा सा अमचूर भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा धनिया पाउडर डालना चाहे डाल ले, वैसे ज़रूरत तो बिल्कुल भी नहीं है।
और इसमें डालेंगे जैगरी यानी शक्कर, जो कि बहुत बहुत ज़रूरी है, तभी तो खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा। तो नमक, शक्कर, ये सब हमने डाल दिया, नींबू। अब इसको मिक्सर ग्राइंडर को चला दीजिए। जब आप इसको चलाएंगे तो आ, कुछ लोग इसको क्या, उनको लगता है अरे तो पेस्ट ही नहीं हो रहा तो पानी डाल देते हैं। ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि इनमें ऑलरेडी बहुत वाटर कंटेंट होता है। इनफैक्ट आम भी तो हमारी शरीर के वाटर, जिन्हें पानी की कमी हो जाती है उनके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। तो थोड़ा रुक रुक के चलाइए मिक्सर ग्राइंडर को, लेकिन इसे अच्छे से ब्लेंड हो जाने दीजिए। वैसे तो सिलबट्टे पर अगर आप बनाएं तो बहुत ही अच्छा है, बट आजकल लोग सिलबट्टा इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो मिक्सर ग्राइंडर में बना लीजिए। ये हमारी चटनी बनकर के तैयार होगी। इसको आप कंटेनर में डाल दीजिए और जब आपकी गर्मियाँ चली जाएंगी, क्योंकि इसमें नींबू है, तो इसको आप थोड़ा लंबा समय तक प्रिजर्व कर सकते हैं। और इसमें अनियन नहीं है, गार्लिक नहीं है, इसलिए भी आप इसे प्रिजर्व कर सकते हैं। अनियन गार्लिक की चीज़ों को हम लंबा प्रिजर्व नहीं कर सकते हैं। अपने डब्बे में डाल करके रखिए, खाने के साथ थोड़ा थोड़ा रोज़ खाइए। ये अद्भुत है। आई I mean mean, इसके इतने हेल्थ बेनिफिट्स है और बच्चों को ज़रूर खिलाइए। कितने दुर्भाग्य की बात, चटनियों का देश है। अरे भाई, इतनी तरह की सरसों की चटनी, धनिए की चटनी, पुदीने की चटनी, इमली की चटनी, हर चीज़ की चटनी है हमारे यहाँ। बट हम वो क्या है ना, हुमुस वेस्ट से बनाना सीख रहे हैं। वेस्ट भी कहाँ, अरब से बनाना सीख रहे हैं। ऐसी हम पता नहीं क्या क्या केचप, सॉस बच्चे खा रहे हैं। It is so full of preservatives, पता नहीं कौन से टमाटर डले हैं, सड़े हुए हैं, साफ हैं, you never know किस तरह से बनाए और किस भावना से बनाए ये भी नहीं पता। तो अपना भोजन अच्छी भावना से बनाइए, परमात्मा का स्मरण करते हुए बनाइए। भोजन सिर्फ, it's not only about taste और the right quantity, it is about your emotion, your feelings. जब आप अपने बच्चे के लिए भोजन बनाएंगे, आप अपने लिए भोजन बनाएंगे, तो उसका स्वाद ही अनोखा होगा। तो ये चटनी घर पर बना करके रखिए। अगर आप चटपटा खाना पसंद करते हैं, इसमें हरी मिर्च डाल लीजिए, पर बच्चे क्योंकि चटपटा नहीं खाते तो इससे खट्टा मीठा बहुत अच्छा होता है। और आजकल के बच्चे विटामिन सी लेते ही नहीं है। हमारा बचपन था कि हम इमलियाँ भी खाते थे, हम अम्बियाँ भी खाते थे, आजकल बच्चे नहीं खा रहे हैं, तो उनको ज़रूर ज़रूर खिलाइए। अगर लॉन्ग रन में आप चाहते हैं उनकी त्वचा भी हम हमारे जनरेशन की तरह दमकती रहे, तो उनको विटामिन सी युक्त चीज़ें ज़रूर दीजिए। चटनी घर पर बना कर रखिए, बच्चों को ज़रूर पराठे के साथ खिलाइए या रोटी सब्जी के साथ खिलाइए। और हमारा कार्यक्रम देखते रहिए। अगले ट्यूसडे तो हम एक ऐसी डिश लेकर के आ रहे हैं जो आपके शरीर का सारा मल, उससे ज़्यादा डिटॉक्स कुछ हो ही नहीं सकता है। मतलब ज़रूर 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 देखिएगा, मिस मत कीजिएगा अगले ट्यूसडे। आप हमारे सोशल मीडिया पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं at the rate acharya pratishtha ji, Facebook, Instagram, Twitter, Koo app, no Facebook, Instagram, ShareChat, Koo app and at the rate A Pratishtha Twitter. और आप मुक्तेश्वर में आकर के हमारे पास रह सकते हैं। सितंबर में हो रही है bharat yoga heal through chakra retreat, जिसमें आप आइए, उसका हिस्सा बनिए। हमारे ऑनलाइन कोर्सेज की जानकारी के लिए नंबर्स पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। आज के एपिसोड में इतना ही। खुश रहें, आनंदित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। हरिओम, जय हिंद, वंदे मातरम।